नमस्कार दोस्तों, अगर आपको heel spur की समस्या है यानी कि आपकी एड़ियों में काफ़ी दर्द रहता है जब भी आप चलते फिरते हैं या जब आप सुबह सुबह बेड से उठते हैं, जैसे पहला स्टेप आप ज़मीन पे रखते हैं, आपकी एड़ी में काफ़ी दर्द महसूस होता है, तो इसी के बारे में आज आपको कुछ बातें बताऊंगा और इसकी homeopathic medicine के बारे में जानकारी दूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो मैं डॉक्टर अमित, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों heel spur, जिसे कि heel pain के नाम से भी जाना जाता है और जिसे कि हिंदी में हम जानते हैं एड़ी का दर्द, और इसे जो है कलकेरियस प्योर, कलकेरियस पेन के नाम से भी जाना जाता है। कलकेरियस एक बोन है, एक हड्डी का नाम है जो कि हमारे पाँव में पाई जाती है। हमारे पाँव की जो सबसे बड़ी हड्डी रहती है वो कलकेरियस बोन रहती है, तो उसी में ये कंडीशन क्रिएट होती है। तो पहले हम जो है पाँव का जो स्ट्रक्चर रहता है उसके बारे में जान लेते हैं, जिससे कि आप अच्छे से जान सकेंगे इस कंडीशन के बारे में। तो दोस्तों हमारे पाँव में 26 बोन रहती है, यानी कि 26 हड्डी रहती है, जिनमें सबसे बड़ी हड्डी रहती है कलकेरियस बोन। और जो हमारे पाँव का नीचे का जो शेप रहता है वो इस प्रकार रहता है। जैसे मान लीजिए हाथ एग्जाम्पल है, तो हमारे जो पाँव का शेप थोड़ा ऐसे रहता है, यानी कि जो रहती है पीछे एड़ी रहती है हमारी, ये हील बोन रहती है, उंगलियां रहती है पाँव की, तो इसके अंदर थोड़ा सा कर्व रहता है ऐसे पाँव के नीचे। तो यहाँ पे एक लिगामेंट रहता है सपोर्ट के लिए, जो कि हील बोन को आगे अगले पाँव के फुट का जो अगला हिस्सा वहाँ पे वो कनेक्ट रहता है लिगामेंट, जिसको कहते हैं हम प्लांटर फेशिया कहते हैं, जिस लिगामेंट को, तो ये सपोर्ट करता है। तो ऐसे जो है स्ट्रक्चर रहता है पाँव का। तो मैं आपको पिक्चर लगा दूंगा जहाँ से आप अच्छे से जान सकते हैं। 26 हड्डी रहती है, सबसे बड़ी हड्डी रहती है कलकेनियस, और इसमें एक लिगामेंट रहता है जो कि मैंने आपको बताया। तो मैं आपको पिक्चर लगा दूंगा जहाँ से आप अच्छे से जान सकते हैं। अब चलते हैं कि heel spur क्या होता है। Heel spur एक जो कि हमारी जो बैक बोन रहती है, यानी कि जो बोन रहती है ये कलकेनियस बोन, जिसे कि हम एडी कहते हैं, एडी की हड्डी हील बोन कहते हैं, वहाँ पे कैल्शियम डिपॉजिट हो जाता है, वहाँ पे ओवर ग्रोथ हो जाती है, यानी कि वहाँ पे एक नुकीला नुमा एक ओवर ग्रोथ हो जाता है, जिससे कि जब चलते हैं तो उसमें प्रेशर पड़ता है, तो पाँव में जो है मांस रहता है, लिगामेंट रहती है, जो कि मैंने आपको लिगामेंट बताया, प्लांटर फेशिया, वहाँ पे प्रेशर पड़ता है जिससे चलते हैं। जब हम रेस्ट पोजीशन से सुबह पाँव नीचे रखते हैं तो एकदम चुभन सी महसूस होती है, जो कि हमारी लिगामेंट रहती है उसको प्रेस करते हैं, वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो जाती है, जिसको कि हम कहते हैं, जब इन्फ्लामेशन हो जाती है प्लांटर फेशिया में तो उसको कहते हैं प्लांटर फेशियाटिस कहते हैं। वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो जाती है, जैसे हम चलेंगे तो वो पेन रेडिएट करेगी, मांस प्रेस होगा, तो इसी कंडीशन को हम जो है heel spur कहते हैं, यानी कि वहाँ पे एक नुकीला सा ऊपर ग्रोथ हो जाता है, जैसे चलते हैं वो चुभन सी महसूस होती है, जिससे कि दर्द महसूस होती है, एडी में रेडनेस आ सकती है, चलने फिरने में दिक्कत रहती है। फिर जब कभी भी इतनी दर्द हो जाती है कि जो पर्सन है वो एडी के बल नहीं चलते, यानी कि पाँव के अगले हिस्से में ऐसे ऐसे चलता है, ऐसी भी कंडीशन देखने को मिलती है। दोस्तों हील बोन यानी कि जो एड़ी की हड्डी रहती है, हमारी मूवमेंट्स यानी कि चलने फिरने में हमारी जो बॉडी का वजन रहता है वो सारा का सारा इस बोन के ऊपर जो है निर्भर रहता है। जब भी हम चलते हैं तो इसी बोन्स के सहारे हम आगे स्टेप ले पाते हैं, और जो भी हमारा पूरा बॉडी का वजन रहता है पूरा यही बोन संभालती है। तो अब चलते हैं इसके कारण की तरफ कि क्या कारण रहते हैं heel spur के, यानी कि एड़ी के दर्द के। तो दोस्तों जो पहला मैंने आपको बताया इसका जो कारण रहता है कैल्शियम डिपोजिशन, या वहाँ पे कैल्शियम की डिपॉजिट होती रहती है, यानी कि वहाँ पे एक जो है एक डिफॉर्मेशन हो जाती है, वहाँ पे एक्स्ट्रा ग्रोथ हो जाती है, जिसके कारण समस्या देखने को मिलती है। दूसरा रहता है इसमें ओबेसिटी, यानी कि मोटापापन। अगर कोई पर्सन बहुत ज़्यादा ओबेज है तो उनमें भी ये समस्या देखने को मिलती है। उसके बाद कोई इंजरी हो जाती है पर्सन को, यानी कि कोई पर्सन ऐसी जगह में चल रहा है, गिर जाता है, मोच आ जाती है, फिर चलते चलते पाँव के नीचे एड़ी में पत्थर आ जाता है, जिससे कि वहाँ पे लिगामेंट में थोड़ी इंजरी हो जाती है, जिसके कारण भी समस्या देखने को मिलती है। उसके बाद अगर पर्सन के अंदर यूरिक एसिड की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है तो उनके कारण भी एक इसका कोज रहता है। उसके बाद है लाइफस्टाइल, कि आजकल के लाइफस्टाइल में कई तरह के शूज़ चल रहे हैं, हील वाले शूज़ चल रहे हैं, ऐसे शूज़ चल रहे हैं, फिर कोई शूज़ ऐसे लेते हैं जिसमें जो अंदर का सॉफ्ट पार्ट रहता है वो हार्ड रहता है, और ऐसी जगह पर चल रहे हैं जहाँ काफ़ी हार्ड रहती है, तो जिसके कारण भी समस्या देखने को मिलती है। इसके कुछ कॉमन कॉज देखने को मिलते हैं जिसके कारण ये समस्या पाई जाती है। अब चलते हैं इसके सिम्टम्स की तरफ, यानी कि लक्षण की तरफ, कि क्या लक्षण दिखाई देते हैं। तो जब भी एड़ी में दर्द रहता है, जब भी चलते हैं फिरते हैं तो काफ़ी दर्द रहता है। जैसे सुबह उठेंगे तो जैसे पहला स्टेप हम ज़मीन पर रखते हैं तो काफ़ी दर्द रहती है, रेडनेस सी आ जाती है, सूजन सी आ जाती है। तो इसमें यही लक्षण दिखाई जाते हैं, पेन रहता है और वो पेन रेडिएट करती है, लाली छा जाती है। तो इसमें कुछ लक्षण देखने को मिलते हैं heel spur में। अब चलते हैं homeopathic medicine की तरफ कि कौन कौन से homeopathic medicine यूज़ करनी चाहिए जब पर्सन को एड़ियों में दर्द रहती है। दोस्तों पहले homeopathic medicine रहते हैं ammonium mur, जो कि बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन। जब भी पर्सन को एड़ियों में दर्द रहता है और जैसे वो रेस्ट से मोशन में आते हैं, यानी कि सुबह सुबह जब बेड से उठते हैं और पहला स्टेप ज़मीन पर रखते हैं, काफ़ी दर्द रहता है, और जैसे धीरे धीरे चलते जाते हैं तो वो दर्द धीरे धीरे कम हो जाती है, कम होना शुरू हो जाती है। तो उस कंडीशन में मेडिसिन बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। तो आप ये स्क्रीन में देख सकते हैं, मैं आपको पिक्चर भी लगा दूंगा जहाँ से आप अच्छे से देख सकते हैं। आपके 200 पोटेंसी में यूज़ करनी है ammonium mur की, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। जैसे पाँव रखते हैं नीचे तो काफ़ी दर्द रहता है, फिर थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे चलते हैं तो वो पेन भी थोड़ा थोड़ा रिड्यूस हो जाती है। तो उस कंडीशन में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। तो इसको आपको लेना है 3 से 4 ड्रॉप के लिए सुबह और शाम को 2 टाइम यूज़ करनी है। खाना खाने से 30 मिनट पहले ले सकते हैं या खाना खाने के 30 मिनट बाद इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों दूसरी homeopathic medicine है calcarea fluor, जो कि बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। जहाँ पे भी पर्सन को heel spur की समस्या यानी कि ओवर ग्रोथ हो जाती है, वहाँ पे कैल्शियम की डिपोजिशन हो जाती है, उसको क्लियर करने के लिए मेडिसिन बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। यानी कि heel spur यानी कि जो हड्डी रहती है जो वहाँ पे डिपोजिशन हो जाती है जिसके कारण ये समस्या क्रिएट होती है एड़ी के दर्द में, तो उसकी हेड रेमेडी माना जाता है calcarea fluor को। तो ये आपको यूज़ करनी है 30 पोटेंसी में, जो कि आप ये देख सकते हैं। तो मैं आपको पिक्चर लगा दूंगा जहाँ से आप अच्छे से देख सकते हैं इस मेडिसिन को, calcarea fluor को। तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। इसको आपने यूज़ करना है 30 पोटेंसी में, 3 से 4 ड्रॉप के लिए सुबह, दोपहर, शाम को दिन में 3 बार यूज़ करना है। वैसे ही सेम खाना खाने से पहले या खाना खाने के 30 मिनट के बाद यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों तीसरी homeopathic medicine है जो कि आप देख सकते हैं lathyrus, जो कि बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। ये भी आपको 30 पोटेंसी में यूज़ करनी है। जिन पर्सन को हील में काफ़ी दर्द रहता है, यानी कि एड़ी में काफ़ी दर्द रहता है, जब वो चलते तो उनको चलाना नहीं जाता, यानी कि वो जो टच नहीं वहाँ पे हाथ भी टच नहीं कर सकते, ज़मीन में अपना पाँव टच नहीं कर सकते, और वो ऐसे एड़ी रहती है और ऐसे चलते हैं एड़ी के अगले हिस्से के, यानी कि पाँव के अगले हिस्से के बल में चलते हैं, एड़ी के बल नहीं चल पाते। ऐसी कंडीशन इतनी दर्द रहती है तो उसमें ये मेडिसिन lathyrus बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। तो उसमें आपने 30 पोटेंसी में यूज़ करना है, 3 से 4 ड्रॉप दिन में 3 बार यूज़ करनी है, सुबह दोपहर शाम को दिन में 3 बार। और जो भी आप homeopathic medicine लेंगे वो आपने 30 मिनट पहले या 30 मिनट के बाद लेनी है खाना खाने के। दोस्तों चौथी homeopathic medicine है rhus tox, जो कि आप ये देख सकते हो। इसके बारे में आप सभी जानते हैं कि होम्योपैथिक पेन किलर के नाम से भी जाना जाता है इस मेडिसिन को। rhus tox किसी भी तरह की दर्द रहती है शरीर में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है, होम्योपैथिक पेन किलर मेडिसिन के नाम से जाना जाता है। तो ये बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। आपने 30 पोटेंसी में यूज़ करनी है, 3 से 4 ड्रॉप दिन में 3 बार यूज़ करनी है। तो आपको अगर एड़ी में दर्द रहता है आप इन मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कोई इंजरी हो जाती है, इंजरी के कारण आपको कोई पत्थर आपको लग जाता है, फ्रैक्चर हो जाता है, कोई ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, कोई इंजरी हो जाती है जिसके कारण आपको पेन हो जाती है आपके एड़ी में, तो उसके लिए आपने यूज़ करनी है arnica 200 पोटेंसी में, जिसको आपने 3 से 4 ड्रॉप दिन में 3 बार यूज़ करना। अगर आपको इंजरी होती है तभी आपने इस मेडिसिन को लेना arnica 200 पोटेंसी, तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। दोस्तों जो भी आपको मैंने मेडिसिन बताई जिनके आप सिम्टम मिलते हैं तो आप उन मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो। साथ में आपको calcarea fluor 30 साथ में लेनी ही लेनी है, क्योंकि हेड रेमेडी रहती है heel spur यानी कि एड़ी के दर्द के लिए बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। और सभी मेडिसिन आपने खाना खाने से 30 मिनट पहले लेनी है और 30 मिनट के बाद आप ले सकते हैं। और जब भी आप मेडिसिन लेते हैं, 2 या 2 से ज़्यादा मेडिसिन लेते हैं होम्योपैथी में, तो मैं अपने 15 से 20 मिनट का गैप देना है मिनिमम सभी मेडिसिन में। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नीचे रहती एक रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन उसको दबाना ना भूलें। साथ में आपको दिखाई देगी बेल की आइकन, तो उसको भी दबा दें, जिससे हो कि जैसे मैं होम्योपैथी से रिलेटेड हेल्थ से रिलेटेड वीडियोज़ लेके आऊँगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।